साथियों, स्वागत है आप सभी का SPSHUKLA EDUCATE परिवार में। मैं एसपी शुक्ला आप सभी विज्ञ साथियों का स्वागत, वंदन एवं कोटि कोटि अभिनंदन करता हूं। सबसे पहले तो आप सभी साथियों को धनतेरस की, हनुमान जयंती की और दिवाली की बहुत सारी शुभकामनाएं। साथ ही साथ आपका जो है भैया दूज है, आगे जो है छठ की पूजा आने वाली है, तो आप सभी को, आप समस्त देशवासियों को इसकी बहुत सारी शुभकामनाएं। साथियों, जैसे कि आपको पता है, आपकी जो परीक्षा UP TGT PGT की बात करें, UP TGT PGT 2022 को जहां से आपने अपने अरसों को, आपकी जो मान्यताएं हैं जिनको आपने सजो रखा है, अपने सपने को सजो रखा है, UP TGT PGT के लिए एडमिट कार्ड 2022 का जो है यूपी ट्रिपल एस ई के द्वारा, यूपी ट्रिपल एस पी नहीं, यूपी जो इसकी बोर्ड है UPSESSB के द्वारा, UPSESSB के द्वारा इसका जो है एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का लिंक बना दिया गया है। एडमिट कार्ड किस तरीके से आप डाउनलोड करेंगे, एडमिट कार्ड अपना डाउनलोड किस तरीके से आपको करना है जो है, इसके लिए आपने देखा कि UPSESSB के द्वारा डायरेक्ट लिंक बना दिया गया है। अब हम बात करते हैं सबसे बड़ी समस्या क्या है साथियों। लिंक बना तो दिया गया, बहुत अच्छी बात है। आपने देखा होगा कि बोर्ड की वेबसाइट पर जो है डायरेक्ट लिंक बना दिया गया है, जिसमें pariksha dot N I C dot in करके आपका लिंक है और उसमें सबसे ऊपर लॉगिन आईडी मांग रहा है और उसके बाद पासवर्ड मांग रहा है। जब से बोर्ड की तरफ से ये लिंक बनाया गया है, बच्चों के अंदर एक खलबली सी मची है और मचना स्वाभाविक सा है, क्योंकि इतने दिन से आप इंतज़ार कर रहे हैं। टोटल पोस्ट की बात किया जाए, वैसे ही पोस्ट बहुत कम दिया गया है। चार हज़ार एक सौ तिरसठ पोस्ट के लिए जो आपकी जो है tgt, tgt के लिए चार हज़ार एक सौ तिरसठ post and PGT teaching vacancy के लिए जो आपके एग्जामिनेशंस की एक एक्सपेक्टेड डेट थी, वह तो अभी आपने देखा होगा कि अक्टूबर में एक एक्सपेक्टेशन डेट थी कि अक्टूबर में आपका एग्ज़ाम कराया जा सकता है। हाल फिलहाल में तो ऐसा कुछ देखते नहीं लगा, क्योंकि अब जाकर के एक्सपेक्टेड डेट ना दे करके आपके एडमिट कार्ड डाउनलोड करने की एक जो लिंक होती है, जो एक पैनल होता है, वह जो है बोर्ड की तरफ से दे दिया गया है, जिसमें कि जो है दिया हुआ है, साफ-साफ दिया है कि तीन हज़ार पाँच सौ उनतालीस वैकेंसी जो कि टीजीटी के लिए हैं और एंड रिमेनिंग द रिमेनिंग का मतलब अब जैसे चार हज़ार एक सौ तिरसठ में रिमेनिंग बचेंगे क्या, यानी छः सौ चौबीस वैकेंसी आपकी जो पीजीटी की हो गई। Aspirants have applied online recruitment जो आपका भरा गया था नौ जून 9 जून 2022 को जो आपका फॉर्म फिलअप हुआ था और 3 जुलाई 2022 तक, 9 जून 2022 से 3 जुलाई 2022 तक इसकी डेट थी। अब इसके रिटन एग्ज़ाम और इंटरव्यू, अब क्योंकि इंटरव्यू तो टीजीटी में होता नहीं है, पीजीटी में होता है, दोनों के लिए एक जो है हो गया, लेकिन डेट का अनाउंसमेंट अभी नहीं हुआ है। और साफ-साफ लिखा है कि UP TGT PGT exam date 2022 will be announced shortly and the details will be updated through the official website. Official website जैसे कि आपको पता है W W W dot U P S E S S B dot O R G, ये आपका ऑफिशियल वेबसाइट है, जहां पर अभी सिर्फ ये चीज़ें अपडेट हो पाई हैं कि एडमिट कार्ड आप किस तरीके से डाउनलोड करेंगे। एडमिट कार्ड 2022 लिख करके उसमें लिंक दे दिया है बच्चों कि एडमिट कार्ड 2022 करके दे दिया है। अब देखो यहाँ से एक दो प्रश्न, दो तरीके के प्रश्न बनते हैं। दो प्रश्न ये बनते हैं कि लिंक दे दिया एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का और उसमें साफ-साफ लिखा है एडमिट कार्ड, अ, 2022 यू, यानी उसमें पूरी पूरी बातें अगर हम देखें तो पूरा ऐसे लिखा हुआ है, आप जाके देख सकते हैं। UP TGT PGT admit card, admit card, admit card 2022 ये लिखा हुआ है, UP TGT PGT admit card 2022। अब देखिए क्योंकि अक्टूबर तो चल ही रहा है, इसके बाद नवंबर दिसंबर है, तो कहीं ना कहीं बोर्ड के मन में ये बातें ख्याल ज़रूर होंगी कि 2022 की ये वैकेंसी है तो 2022 में ही एडमिट कार्ड का जो लिंक भी बना है वो 2022 ही बनाया है, क्योंकि अटकलें अभी तक ये एक्सपेक्टेशन ये लगाई जा रही थी एक्सपर्ट्स के द्वारा, जो आप एक्सपेक्टेशन देख रहे थे कि सुनने में ये आ रहा था कि अब आपका जो एग्ज़ाम होगा वह फरवरी में होगा या फिर इससे भी आगे बढ़ करके, क्योंकि मार्च में बोर्ड एग्ज़ाम्स होते हैं इसलिए अप्रैल में या मई में जा सकता है। अप्रैल या मई की भी एक्सपेक्टेशन लोग लगाना शुरू कर दिए थे, लेकिन जो बोर्ड की वेबसाइट पर UP TGT PGT admit card 2022 लिख दिया है, इससे एक चीज़ तो जहां तक अगर बात किया जाए एक समझदारी के साथ, अगर ऐसा होता है तो आपका एग्ज़ाम कहीं ना कहीं 2022 के लास्ट तक करा लिया जाएगा। फिर भी हम लोगों ने भी ये एक्सपेक्ट, एक्सपेक्टेशन कर लिया था कि अब इस वर्ष तो पेपर नहीं हो सकता, ऐसा माना जा रहा था, लेकिन जिस हिसाब से बोर्ड की वेबसाइट पर आया हुआ है एडमिट कार्ड का लिंक जनरेट कर दिया गया है, यानी बोर्ड पूरी तरीके से अपनी तैयारी बना रहा है चीज़ों को कराने के लिए, यानी आपके एग्ज़ाम को जो चार हज़ार एक सौ तिरसठ पोस्ट हैं उन्हें कराने की पूरी की पूरी तैयारी चल रही है।
फिर भी आपका क्या अनुमान है, आपका एग्ज़ाम कब हो सकता है, इससे आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और आप सभी को हम अपनी तरफ से सलाह ये देना चाहेंगे साथियों कि एक बात तो आप लोग भली भांति से समझ लीजिए, अगर बोर्ड ने ये लिख दिया एडमिट कार्ड 2022 यानी आ गया है, तो इसका मीन्स कहीं ना कहीं वह बोर्ड आपका एग्ज़ाम 2022 में ही करा लेगा, ठीक है। फिर भी क्योंकि एक एक्सपेक्टेशन आप बच्चे ये मान के चले हैं कि फरवरी के पहले हो नहीं सकता, मार्च में भी जा सकता है। मार्च इसलिए लोग एक्सपर्ट नहीं मान रहे हैं क्योंकि बोर्ड एग्ज़ाम चलते रहते हैं। अप्रैल में चांसेस ज़्यादा लोग बता रहे थे, अप्रैल या मई में चांसेस ज़्यादा बताए जा रहे थे। लेकिन मैं आप सभी साथियों को एक सलाह देना चाहूँगा बच्चों, क्योंकि तैयारी तो आपकी ऑलरेडी अच्छे से हुई ही है न, तैयारी में कोई कमी नहीं है। आप प्रैक्टिस अपना स्टार्ट कर दीजिए। प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। आप अपने प्रैक्टिस को इतनी अच्छे तरीके से स्टार्ट कर दिए, ये सोच के चलिए कि आपका एग्ज़ाम अगर नवंबर में होता है या दिसंबर में होता है, नवंबर या दिसंबर में भी अगर आपका एग्ज़ाम होता है तो आपकी तैयारी बहुत ज़बरदस्त हो, क्योंकि केवल और केवल प्रैक्टिस बची हुई है जो एक अच्छा बच्चा है। बाकी कुछ लोग अभी एग्ज़ाम की ही वेट कर रहे हैं तो वो गलत कर रहे हैं, क्योंकि एग्ज़ाम डेट आएगा तो फिर आपके पास ज़्यादा समय नहीं बच पाएगा। तो अभी से आप अपनी प्रैक्टिस सेशन को शुरुआत कर दीजिए। हाँ, अभी जिनका कोर्स नहीं पूरा है उनके पास पर्याप्त समय है, घबराने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। तो SPSHUKLA EDUCATE संस्थान की तरफ से भी सभी विषयों के एक्सपर्ट्स आपके बीच में प्रैक्टिस सेशन लेकर के स्टार्ट करेंगे और हम प्रैक्टिस बैच अपना 1 नवंबर से सभी विषयों की स्टार्ट कर देंगे। आपको बता दें 1 नवंबर से हमारे SPSHUKLA EDUCATE संस्थान में सभी विषयों के प्रैक्टिस पेपर यानी प्रैक्टिस बैच स्टार्ट हो जाएंगे, प्रैक्टिस बैच स्टार्ट हो जाएंगे। तो देर ना करते हुए साथियों नंबर भी लिख देते हैं, चौरानवे पंद्रह आठ सौ छः सौ उनसठ, चौरानवे पंद्रह आठ सौ छः सौ उनसठ, ये है आपका व्हाट्सअप नंबर। इसमें इस पर आप एंट्री प्रैक्टिस बैच लिख करके, एंट्री प्रैक्टिस बैच अपने सब्जेक्ट का नाम लिख करके जिस सब्जेक्ट के साथ जुड़ना चाहते हैं, आप देर ना करते हुए जुड़ें या किसी प्रकार की जानकारी के लिए संस्थान से आप संपर्क करें। आप सभी को एक बार पुनः दिवाली की, भाई दूज की और छठ के त्यौहार की बहुत सारी शुभकामनाएं ज्ञापित करता हूं और आपसे एक ही सलाह दूंगा कि आप बच्चे ये इंतज़ार में ना करिए कि आपका एग्ज़ाम 2023 में जाएगा या 2023 के फरवरी में जाएगा, मार्च में जाएगा, अप्रैल में जाएगा। ऐसा आप कतई ना सोचें, ऐसे विचार आप अपने मन में ना पनपने दें। आप अपनी तैयारी इस तरीके से करिए कि आपका एग्ज़ाम नवंबर लास्ट में हो जाएगा, आप उसके लिए तैयार रहिए। क्योंकि आज का जो UP TGT PGT के ऑफिशियल वेबसाइट पर जो सूचना आई हुई है, लिंक आई हुई है, उससे एक एक्सपेक्टेशन ये लग रहा है कि आपका एग्ज़ाम कहीं ना कहीं आपका बोर्ड जो है 2022 के लास्ट तक करवा लेना चाहता है। तो ठीक है साथियों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। हमारे यहाँ सभी विषयों के कोर्सेज उपलब्ध हैं। प्रैक्टिस बैच हमारा एक नंबर से स्टार्ट होने जा रहा है और असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए हमारे बीच में अंकित सर की जो है एक महा मैराथन के टाइप में जो है पूरा फुल कोर्स भी ला रहे हैं और प्रैक्टिस सेट भी ला रहे हैं। जी के जी एस का जो डर होता है सब्जेक्टिव के अलावा बच्चों के लिए, तो आप बहुत आसानी से हमारे अंकित सर से भी जुड़ सकते हैं। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching, all the best, take care all of you.